नमस्कार, मैं हूं dr Surabhi Solanki, consultant homeopathic physician since last 14 years. अगर आपको अपना वजन जल्द से जल्द घटाना है, मोटापा कम करना है जल्दी और अपना जो पेट बाहर निकल आया है उसको अंदर करना है आपको, तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि कौन सा ऐसा आहार है जिसको कि आपको लेना है जो कि आपको जल्द से जल्द वजन घटाने में हेल्प करता है। ये चीज़ इसलिए ज़रूरी है क्योंकि देखिए, पूरी तरीके से तो अगर आप एक अच्छा आहार नहीं लेंगे तो आपके अंदर वीकनेस आ जाएगी, आप अपने रोज़मर्रा का काम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जोश में आके कई लोग ऐसा डिसीजन ले लेते हैं कि हम बिल्कुल कुछ नहीं खाएंगे, बहुत ही मिनिमम डाइट पे आएंगे। फिर क्या होता है कि फिर चक्कर आने लग जाते हैं, बहुत ज़्यादा वीकनेस हो जाती है, घर के काम नहीं हो पाते या और जो आपके काम है वो आप नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए आपको अपनी डाइट जो है, आहार जो है वो समझदारी से चूज़ करना है। आहार ऐसा हो जिससे कि आपका पेट भी भरे, आपको जो पोषक तत्व ज़रूरी होते हैं आहार से वो भी मिले, लेकिन आपका वज़न ना बढ़े। तो ये किस तरीके से होगा, यही आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। हमारी जो एक इंडियन थाली होती है भारत में, इसमें जो मेन कंटेंट्स होते हैं जिससे हमें एक्चुअल में एनर्जी मिलती है अच्छी मात्रा में, वो roti रहती है या चावल रहते हैं। अब roti और चावल में से अगर हम समझदारी से चूज़ करेंगे तो हम ये ज़रूर अपना जो weight loss की जर्नी है हमारी, इसको जल्द से जल्द हमारा जो टारगेट है वो अचीव कर सकते हैं, यानी जल्दी से जल्दी वज़न घटाना। इसके लिए हमें ये समझना होगा कि हमारे लिए roti ज़्यादा सही रहेगी या चावल ज़्यादा सही रहेगा। तो इस वीडियो में मैं आपको यही कंपेयर करके बताने वाली हूँ दोनों के बीच में कि क्या समझदारी रहेगी। और सबसे पहले हम अगर दोनों के न्यूट्रिएंट लेवल की बात कर लें तो कैलोरीज की अगर हम बात करें तो चावल में ज़्यादा होती है roti से, और अगर हम फाइबर की बात करें, डाइटरी फाइबर जो होता है वो roti में चार गुना ज़्यादा होता है चावल से। अब फाइबर जो है आपकी डाइट में होना काफ़ी ज़रूरी होता है, तो इस मामले में roti थोड़ा आगे निकल जाती है चावल से कि इसमें फाइबर कंटेंट चार गुना होता है। प्रोटीन्स और फैट्स की अगर हम बात करें तो दोनों में ही नेग्लिजिबल अमाउंट में होता है, कोई खास उससे फर्क नहीं पड़ता है। अगला जो इंटरेस्टिंग फैक्ट है वो ये है कि विटामिन ए जो होता है वो roti में चावल से 16 गुना ज़्यादा होता है, यानी कि 16 गुना ज़्यादा विटामिन ए आपको roti से मिलता है, उतना चावल में नहीं होता है। इसके अलावा आयरन, कैल्शियम और जो बी कॉम्प्लेक्स के विटामिन्स होते हैं वो भी roti में ज़्यादा होते हैं चावल के मुकाबले। अब इसके अलावा कार्बोहाइड्रेट्स के सोर्स ये दोनों ही होते हैं, roti में भी और चावल में भी कार्बोहाइड्रेट्स तो होते हैं, लेकिन अंतर यह है कि चावल में सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं और चावल लेने के बाद आपकी बॉडी में, आपके ब्लड में जो ग्लूकोज का लेवल होता है वो तेज़ी से बढ़ जाता है और सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स जो होते हैं वो आपकी हेल्थ के लिए इतने अच्छे नहीं माने जाते जितने कि कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं जो कि roti में मौजूद होते हैं। और roti लेने के बाद जो ग्लूकोज का लेवल होता है आपकी बॉडी में वो धीरे धीरे बढ़ता है, ना कि तेज़ी से। तो अगर हम न्यूट्रिटिव वैल्यू के आधार पर डिसाइड करें कि चावल बेटर रहेगा या roti, तो डेफिनेटली जो कि मैंने आपको पॉइंट्स बताए उनके आधार पे roti एक बेटर चॉइस होगी। अब अगर हम कुकिंग टाइम की बात करें तो देखिए चावल ज़्यादा जल्दी पक जाता है तो कन्वीनियंट रहता है और roti को बनाने में थोड़ी मेहनत ज़्यादा लगती है। तो उस पॉइंट पे अगर हम देखें तो ठीक है, राइस को थोड़े ज़्यादा पॉइंट्स मिल जाते हैं क्योंकि वो ईजिली कुक हो जाता है। अब हम बात कर लेते हैं कौन सा इन दोनों में से ज़्यादा आसानी से डाइजेस्ट होता है। तो क्योंकि चावल के अंदर सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं और जबकि जो roti होती है गेहूँ से बनती है roti, तो उसमें कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, प्लस उसमें फाइबर ज़्यादा मात्रा में होता है चावल के कंपैरिजन में। तो अगर डाइजेशन की बात करें तो चावल जल्दी डाइजेस्ट हो जाता है, इसीलिए जब भी हमारा स्टमक अपसेट होता है तो हम जनरली खिचड़ी खाना पसंद करते हैं, हमें खिचड़ी दी जाती है खाने के लिए क्योंकि वो ईजिली डाइजेस्टेबल होती है। तो इस पॉइंट पे डेफिनेटली इजीली डाइजेस्टेबल तो चावल ही होता है। roti से डेफिनेटली आपका लंबे समय तक पेट भरा रहता है और चावल खाने के बाद आपका पेट जो है वो जल्दी आपको आ, खाली महसूस होने लग जाता है और भूख और फिर लगने लग जाती है। अगले पॉइंट पे हम कंपेयर करते हैं roti और चावल को स्लीप से रिलेटेड, यानी कि नींद से रिलेटेड। नींद का भी आपके वेट से कुछ ना कुछ रिलेशन होता है, ऐसा देखा गया है जिन लोग को अच्छी स्लीप मिलती है उनमें मोटा होने का रिस्क बहुत कम होता है। तो अगर चावल और roti में कंपेयर करें तो क्योंकि चावल में जो सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं वो जल्दी से आपके बॉडी में तुरंत आपको एनर्जी देते हैं, आपका ग्लूकोज लेवल तुरंत बढ़ता है आपके ब्लड में चावल लेने के बाद। तो जो लोग सोने से पहले चावल खाते तो ऐसा देखा गया है कि चावल खाने के बाद नींद जो है वो ज़्यादा अच्छी आती है, क्योंकि जिस तरीके से आपका एनर्जी लेवल बढ़ता है चावल खाने के बाद तुरंत ही, तो उससे सेरोटोनिन नाम का एक सब्सटेंस है जो कि आपकी बॉडी में बढ़ता है, जिसको वो एक्चुअली में एक हैप्पी हार्मोन भी उसको बोला जाता है, जो एक आपका मूड लिफ्ट करता है। और उस तरीके से अगर वो चीज़ आपके बॉडी में होती है तो आपको नींद अच्छी आती है। तो roti और चावल के कंपैरिजन में अगर आप चावल लेते हैं सोने से पहले तो आपको नींद बेहतर आती है। अगला पॉइंट है एलर्जी, क्योंकि एलर्जी कई लोगों को कई सब्सटेंसेस से होती है। राइस जनरली ज़्यादातर लोगों को राइस से कोई भी एलर्जी नहीं होती है। इनफैक्ट वीट में या गेहूँ जिससे कि हमारी roti बनती है उसमें ग्लूटेन नाम का एक प्रोटीन होता है जिससे कुछ लोगों को एलर्जी होती है। तो अगर ऐसा केस है आपके साथ, आपको ग्लूटेन से एलर्जी है तो, तो आपके लिए roti से बेटर राइस ही रहेगा ऑब्वियसली। अब हम मेन सवाल पे आ जाते हैं कि आखिर roti khane se ज़्यादा वज़न बढ़ता है या chawal khane se ज़्यादा वज़न बढ़ता है। कई लोग आपसे कहते हैं कि अगर आपको वज़न घटाना है तो बिल्कुल चावल छोड़ दो। अब ऐसे में जो लोग चावल बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं उनको बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। इनफैक्ट कुछ स्टेट्स ऐसे हैं इंडिया में, कुछ राज्य ऐसे हैं जहाँ के मेनली राइस ही खाया जाता है और जो डिशेस होती हैं वो भी ज़्यादातर राइस से ही बनी होती हैं। तो क्या वाकई में राइस जो है इतना ज़्यादा नुकसानदायक होता है अगर आपको अपना वज़न घटाना है तो? तो इसका जवाब जो है वो थोड़ा राइस लेवल्स को अच्छा ही लगेगा, क्योंकि एक्चुअली राइस डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल नहीं होता है आपका वज़न बढ़ाने के लिए। अगर आप देखें तो जैसे जिन राज्यों में राइस खाया जाता है उन राज्यों में ज़्यादा जनरली motapa देखा नहीं गया है लोगों में। जैसे कि हमारे नॉर्थ ईस्ट में ज़्यादा खाया जाता है राइस, हमारे बंगाल में, वेस्ट बंगाल में ज़्यादा खाया जाता है। आप वहाँ के लोगों को देखिए, बहुत ज़्यादा ऐसा मोटापे की समस्या नहीं है वहाँ पे।
तो ऐसा है कि चावल कितनी क्वांटिटी में आपने खाया इस पे डिपेंड करता है कि कितना आपका मोटापा होगा। अगर आप roti ज़रूरत से ज़्यादा खा रहे हैं या चावल ज़रूरत से ज़्यादा खा रहे हैं, दोनों ही चीज़ों से आपका वज़न बढ़ता है। अब चावल में एक चीज़ ये रहती है कि चावल जब आप खाते हैं तो उस वक्त तो आपका पेट भर जाता है और तुरंत आपको एनर्जी मिल जाती है, लेकिन कुछ टाइम के बाद फिर आपको भूख लगने लग जाती है, फिर आपका कुछ ना कुछ खाने का मन करता है। तो इनडायरेक्टली अगर हम देखें तो ये हो सकता है कि चावल खाने से थोड़ा वज़न आपका बढ़ सकता है, लेकिन अगर आप थोड़े कंट्रोल के साथ खाते हैं, लिमिटेड अमाउंट में चावल खाते हैं, तो आपका वज़न नहीं बढ़ता है। यानी कि चावल एज सच डायरेक्टली वज़न बढ़ाने के लिए रिस्पॉन्सिबल हो, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। इसी तरीके से जो लोग roti खाना ज़्यादा पसंद करते हैं आ, उनके लिए भी अच्छा है अगर वो roti खाते हैं। अब ज़रूरत से ज़्यादा अगर आप खाएंगे चपातीस तो बिल्कुल आपका वज़न बढ़ेगा। यानी कि अगर आप एक कंट्रोल्ड अमाउंट में चाहे roti लेते हैं चाहे चावल लेते हैं, आपकी weight loss जर्नी में वो कुछ कुछ भी बाधक नहीं होगा। और इनफैक्ट कार्बोहाइड्रेट्स तो आपकी डाइट में होना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि हमें एनर्जी अपना काम करने के लिए उसी से मिलती है। बस आपको क्या करना है कि अगर आप ज़्यादा चावल लेते हैं तो आपको उसकी अमाउंट थोड़ी कम लेनी है, अगर आप roti ज़्यादा लेते हैं तो आपको अपनी roti की मात्रा थोड़ी कम करनी है। इतना ही आपको करना है, लेकिन इतना ज़रूर खाना है जिससे कि आपका अपना रोज़मर्रा का जो काम है वो बाधित ना हो और इतनी एनर्जी आपकी बॉडी में ज़रूर मौजूद हो। अगर आप डायबिटिक हैं यानी कि आपको शुगर की बीमारी है तो जनरली Rice से बेटर आपके लिए roti रहेगी, क्योंकि Rice से क्या होता है इंस्टेंटली तुरंत आपका ग्लूकोज लेवल बढ़ जाता है, जबकि chapati से ऐसा नहीं होता है। तो जो लोग डायबिटिक हैं उनके लिए थोड़ा roti बेटर होती है चावल के कंपैरिजन में। तो लास्ट में अगर मैं कंपेयर करूँ दोनों में कि weight loss के लिए कौन सी बेटर रहेगी, तो देखिए थोड़ा एज यहाँ पे हम chapati को ही देंगे, यानी कि roti ही विनर है हमारी इस रेस में। Roti बेटर रहती है थोड़ा weight loss के लिए, पर ऐसा नहीं है कि अगर आप Rice लवर्स हैं तो आप बिल्कुल Rice छोड़ दें, ऐसा भी ज़रूरी नहीं होता है। अगर आप एक कंट्रोल्ड डाइट लेते हैं तो बिल्कुल वो आपको weight loss में काफ़ी हेल्प करती है। हालांकि अगर आप दोनों चीज़ें लेने में कंफर्टेबल हैं तो आप roti को ज़्यादा प्रेफरेंस दीजिए, क्योंकि roti से आपको एक तो कैलोरी कम मिलती है और आपको फाइबर कंटेंट और विटामिन्स उसमें ज़्यादा होते हैं, तो roti से आपको न्यूट्रिएंट्स ज़्यादा मिलते हैं, कैलोरी कम मिलती है और आपका पेट भी भरा रहता है काफ़ी टाइम तक, जबकि चावल खाने के बाद तुरंत खाली हो जाता है तो फिर आपको कुछ खाने का मन करेगा। तो इस तरीके से हम देखें और एंड में कंपेयर करें दोनों को, तो weight loss अगर आपको करना है तो roti जो है वो थोड़ी ज़्यादा बेटर रहती है चावल के कंपैरिजन में। होपफुली आज का ये Video आपको कुछ यूजफुल लगा होगा, काम का लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो Video को like कीजिए और मेरे चैनल को subscribe कीजिए। Subscribe करने के साथ साथ वो जो नोटिफिकेशन बेल है ऑल के ऑप्शन के साथ, उसे भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि मेरे आने वाले हेल्थ से रिलेटेड यूजफुल वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल जाए और आपका कोई भी Video मिस ना हो। मैं आपसे मिलूंगी अपने अगले Video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।